हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में हम हिंदी भाषा और साहित्य के ऐसे प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। ये UP TGT, PGT, UP TET, CTET, UP triple S C, BDO की परीक्षा के लिए या फिर आपकी जो ऐसी परीक्षाएँ हैं जिसमें हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उन सभी परीक्षाओं के लिए आज का ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आपका कि ब्रज हिंदी की किस उपभाषा के अंतर्गत है? ऑप्शन ए है पहाड़ी हिंदी, ऑप्शन बी है आपका पूर्वी हिंदी, ऑप्शन सी है पश्चिमी हिंदी और ऑप्शन डी है राजस्थानी हिंदी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि पश्चिमी हिंदी। अगर पश्चिमी हिंदी की बात करें तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौरवी या फिर खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रजभाषा, बुंदेली और आपका कन्नौजी आ जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है आपका, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली आती है? कन्नौजी, मेवाती, बघेली या फिर मगही। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कि कन्नौजी। अगर देखिए पश्चिमी हिंदी की बात करें तो पश्चिमी हिंदी में अभी आपको हमने बताया कन्नौजी, खड़ी बोली, ब्रजभाषा, हरियाणवी, बुंदेली और दक्षिणी। क्वेश्चन नंबर अगला है कि पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी भाषा नहीं है? पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी भाषा नहीं है? तो इसका सही जवाब है बघेली। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर चौथा है आपका, हिंदी प्रदेश के पश्चिमी भाग में स्थित बोलियों के सामूहिक नाम को क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर चार देखिए, तो इसको कहते हैं पश्चिमी हिंदी। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, निम्नलिखित में से पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है। तो इनमें से पश्चिमी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है? अभी हमने आपको बताया था पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आ जाएगी आपकी कौरवी, ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी और दक्षिणी। इसलिए इसका राइट आंसर जो है मगही इसका राइट आंसर है, क्योंकि इसमें नहीं पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर अगर सात की अगर हम बात करें तो सात में क्या पूछा है? पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से हुई है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सात का, आप लोग बताइए ज़रा। इसका राइट आंसर होगा option B Shauraseni. Question number आठ देखते हैं। आठ में क्या है कि भाषा भाषा को बोलते समय समय पर होने वाले उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है अनुतान, ऑप्शन बी है आपका संगम, ऑप्शन सी है अवरोह और ऑप्शन डी है आरोह। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी कि इसको हम कहते हैं अनुतान। यानी कि जब भाषा का उच्चारण करते समय कुछ शब्दों पर हम ज़्यादा जोर देते हैं और कुछ शब्दों पर हम कम जोर देते हैं, इसलिए जो इस ये उतार चढ़ाव की जो प्रक्रिया है ये आपकी प्रक्रिया कहलाती है अनुतान। क्वेश्चन नंबर अगला, अगला देखो जरा क्वेश्चन नंबर नौ, किस बोली में ने परसर्ग लगाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि खड़ी बोली। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि मैंने, तुमने, तूने, तुमने इत्यादि शब्द जो हैं देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 में क्या है कि हिंदी खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई है? तो इसका सही जवाब है option B Shauraseni. Question number 11 देखो जरा, 11 में क्या है कि खड़ी बोली निकली है, तो खड़ी बोली कहाँ से निकली है? ये पश्चिमी हिंदी से निकली है। और पश्चिमी हिंदी की उपभाषा के अंतर्गत मैंने आपको भी बताया है कौरवी, हरियाणवी, ब्रज भाषा, बुंदेली और कन्नौजी आ जाती हैं। पूर्वी हिंदी की यदि हम लोग बात करेंगे तो अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। बिहारी उपभाषा की यदि हम लोग अंतर्गत बात करेंगे तो भोजपुरी, मगही, मैथिली और राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत यदि हम लोग बात करेंगे तो मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती और मालवी आ जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 12 देखो जरा, भारत में सर्वाधिक खड़ी बोली बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? भारत में सर्वाधिक, तो इसका सही जवाब है option A Hindi. Question number 13 देखिए जरा, पंजाबी, राजस्थानी, हरियाणवी, ब्रज से प्रभावित साहित्यिक खड़ी बोली या फिर देहलवी से किस हिंदी का विकास हुआ है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि मानक हिंदी। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए जरा, मानक हिंदी का विकास किस बोली से हुआ है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि खड़ी बोली हिंदी से इसका विकास हुआ है। क्वेश्चन नंबर 15, वर्तमान हिंदी का खड़ी बोली नाम किस कारण से पड़ा है? वर्तमान जो हिंदी बोली है ना, इसका खड़ी बोली नाम किस कारण से पड़ा है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, इसका ध्वनि विन्यास जो है वो कर्कश है। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, हिंदी का मानक रूप किस भाषा से विकसित हुआ है? मालवी, ब्रज, खड़ी बोली या फिर अवधी? तो इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन सी यानी कि खड़ी बोली। क्वेश्चन नंबर 18 की यदि बात करें तो हिंदी की विशिष्ट बोली यानी कि ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? यदि हम लोग बात करते हैं ब्रज भाषा की तो ये प्रसिद्ध है काव्य भाषा के रूप में। किसमें है? काव्य के, काव्य भाषा के रूप में इसको सबसे अधिक प्रसिद्धि मिली है। क्वेश्चन नंबर 19 की यदि बात करें तो ब्रज भाषा क्या है? ब्रज भाषा ये है पश्चिमी हिंदी, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आएगी। अभी हमने आपको बहुत सारे क्वेश्चंस में इसको डिस्कस किया है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए साथियों, पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से कौन है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि खड़ी बोली। क्वेश्चन नंबर 21 की यदि हम लोग बात करें तो ब्रजभाषा क्या है? तो ब्रजभाषा जो है ये आपका पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, मथुरा और वृंदावन में प्रमुखता कौन सी भाषा बोली जाती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि ब्रजभाषा। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें, मथुरा, आगरा, धौलपुर, ग्वालियर आदि क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी बोली बोली जाती है? तो इसका सही जवाब क्या होगा आपके पास? ऑप्शन डी यानी कि ब्रजभाषा, क्योंकि मथुरा में आप लोग जानते ही हैं मथुरा, और यदि विकल्प में दिया है तो फिर आप लोग आसानी के साथ इसको चुन सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 देखो ज़रा, देखो ये जो हम आपको प्रश्न करवा रहे हैं इन प्रश्नों की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। आप लोग सर्च करिएगा नीचे टेलीग्राम पे भी, टेलीग्राम का लिंक मैंने नीचे दे रखा है, बाकी आप लोग सर्च कर सकते हैं manish sir पीडीएफ के नाम से, तो वहाँ आपको ये पीडीएफ आसानी के साथ मिल जाएंगे। अब ज़रा 24 में देखूँ, बांगरू जो है वो किस उपभाषा वर्ग की बोली है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी कि ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत है। 25 के यदि हम लोग बात करें, बांगरू जो है वो भाषा ज़्यादातर कौन से राज्य में बोली जाती है? तो ये कौन से राज्य में बोली जाती है? ये बोली जाती है आपके हरियाणा में। कहाँ बोली जाती है? हरियाणा में। क्वेश्चन नंबर 26 देखो ज़रा, इनमें से कौन सी बोली मध्य प्रदेश में प्रमुख बोलियों में से नहीं है? इसमें नहीं पूछा है। तो मालवी भी है, निमाड़ी भी है, बुंदेली भी है, बस आपकी कौन सी नहीं है? वो है आपकी बांगरू। क्योंकि पिछले प्रश्न में अभी हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था, बांगरू कहाँ की है? तो ये हरियाणा में बोली जाती है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, सत्ताईस में क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में बोली जाती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी कि कन्नौजी। देखिए हम आपको चारों विकल्प नहीं पढ़ रहे हैं, इससे आपका ज़्यादा समय लगेगा। क्वेश्चन नंबर 28, कौरवी किस बोली को कहते हैं? 28, तो कौरवी कहते हैं खड़ी बोली को। Option B is the right answer. 29 देखो ज़रा, कन्नौजी बोली मुख्य रूप से निम्न में से किस जिले में बोली जाती है? कन्नौजी जो है वो मुख्य रूप से किस जिले में बोली जाती है? तो इसका सही जवाब है Farrukhabad, option C. Question number 30 देखो ज़रा, पूर्वी हिंदी क्षेत्र में कौन सी बोली नहीं बोली जाती है? पूर्वी हिंदी क्षेत्र में कौन सी बोली नहीं बोली जाती है? तो पूर्वी हिंदी क्षेत्र में कौन सी नहीं बोली जाती है? जयपुरी। जयपुरी कहाँ बोली जाती है? आप लोग कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 30, ये जो जयपुरी है ना, ये किस हिंदी की बोलियों के अंतर्गत आएगी? क्वेश्चन नंबर 31, निम्न में से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? मैंने आपको एक सूत्र बनाया बताया है, P H equal A B C. P से मतलब है आपका पूर्वी, एस से मतलब है हिंदी, ए से मतलब है अवधी, बी से बघेली, सी से छत्तीसगढ़ी। अब आप लोग बता दीजिए इन तीन में से कौन सी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 31, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 32, पूर्वी हिंदी विकसित हुई है, तो ये किससे विकसित हुई है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? पूर्वी हिंदी का विकास ऑप्शन बी अर्धमागधी अपभ्रंश से हुआ है। क्वेश्चन नंबर 33, निम्नलिखित में से बोलियों में से पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है। आप लोगों को जो अभी हमने शॉर्टकट बताया है उससे आप पता कर सकते हैं। अवधी, छत्तीसगढ़ी और बघेली तो है ही है। 34 देखो जरा, मानक हिंदी का आधार क्या है? 34, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए खड़ी बोली मानक हिंदी का आधार है। 35 की अगर बात करें तो अवधी शब्द का अर्थ क्या है? क्वेश्चन नंबर 35, तो इसका है कि अवध की भाषा जो ये अवध क्षेत्र में बोली जाती है, है ना।
अब जरा क्वेश्चन नंबर हम आगे की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस में क्या है कि अवधि किस उपवर्ग की बोली है? क्वेश्चन नंबर छत्तीस, तो यह है पूर्वी हिंदी की बोली है, क्योंकि अभी आपने क्या पढ़ा था, ए बी और सी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की यदि बात करें हम लोग तो बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि पूर्वी हिंदी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, बघेली बोली का क्षेत्र क्या है? थर्टी एट, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कि रीवा। बघेली बोली का जो क्षेत्र है वो रीवा है। रीवा के अतिरिक्त ये आपके जबलपुर में, मंडाला, मिर्जापुर में भी बघेली का क्षेत्र है, है ना। और जो बघेली बोली है ये पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आने वाली तीन बोलियां हैं, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, बघेली बोली का संबंध हिंदी की, हिंदी की बोलियों के किस वर्ग से है? तो इसका सही जवाब है आपका ऑप्शन बी यानी कि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत से। क्वेश्चन नंबर चालीस, बघेली बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी यानी कि जबलपुर। अब हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? तो जो छत्तीसगढ़ी है वो आपकी पूर्वी हिंदी की बोली है। अभी हमने आपको बताया था P H equal A B और सी। पी एच बोले तो पूर्वी हिंदी, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है। तो छत्तीसगढ़ी क्या है? पूर्वी हिंदी है, क्योंकि पिछले प्रश्नों में भी हम लोग डिस्कस करते आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, छत्तीसगढ़ी बोली हिंदी के किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? फोर्टी थ्री, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी यानी कि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, निम्नलिखित में से कौन सी बोली राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि जो राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आएगी वो आपकी आएगी मेवाती। पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत ब्रजभाषा, खड़ी बोली, कन्नौजी, हरियाणवी और बुंदेली। और पूर्वी हिंदी के अंतर्गत बात करेंगे तो अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, मैथिली, मगही और भोजपुरी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखो ज़रा, ये किस उपभाषा के अंतर्गत आएगी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी। अब इसके अंतर्गत कौन कौन सी आ जाती है? ये राजस्थानी उपभाषा के अंतर्गत आएगी। इसमें आएंगी आपकी मारवाड़ी यानी कि जो पश्चिमी राजस्थान, जयपुरी पूर्वी राजस्थान, मेवाती उत्तरी राजस्थान, मालवी दक्षिणी राजस्थान। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सी बोली राजस्थानी के अंतर्गत नहीं आती है? तो यह नहीं आती आपकी मगधी नहीं आती है। मगधी जो है वो राजस्थानी उपभाषा के अंतर्गत नहीं आती है, ये बिहारी उपभाषा के अंतर्गत आती है, इसलिए इसे मगही के नाम से भी जाना जाता है, है ना। और बिहारी उपभाषा के अंतर्गत आने वाली बोलियों की यदि बात करें तो भोजपुरी, मगधी यानी कि जो आपकी मगधी है ना, मगही जिसको कहते हैं, मैथिली। राजस्थानी उपभाषा के अंतर्गत यदि आने वाली बोलियों की बात करें तो उसमें आपका मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती, ढूंढाड़ी, मालवी।
क्वेश्चन नंबर 47, ये तो बिल्कुल अभी पूछा हुआ प्रश्न है, सही जवाब क्या होगा? राजस्थान के अंतर्गत आती है। ये भी अभी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है 49, ये भी आप बता सकते हैं, ये आपका पूर्वी राजस्थान। अब आपको एक चीज़ यहाँ देखनी होगी कि देखिए पश्चिमी राजस्थान के अंतर्गत कौन-कौन सी आएगी, पूर्वी राजस्थान के अंतर्गत कौन-कौन सी आएगी, उत्तरी राजस्थान के अंतर्गत कौन सी आएगी और दक्षिणी राजस्थान के अंतर्गत कौन-कौन से। देखो पश्चिमी राजस्थान की यदि हम लोग बात करें तो मारवाड़ी, मेवाड़ी, बाग, बागड़ी जो आपके और शेखावटी। पूर्वी राजस्थान की बात करें तो ढूंढाड़ी और आपका जयपुरी भी आ जाती है। उत्तरी राजस्थान की अगर बात करें तो मेवाती और अहिरवाटी आ जाती है। और वहीं अगर दक्षिणी राजस्थान की बात करें तो इसमें आपका मालवी और निवाड़ी आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर 50, और ये आज का अंतिम प्रश्न है, इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, इसका सही जवाब क्या होगा। फिलहाल आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे आने वाले टाइम में इस पर हिंदी साहित्य से रिलेटेड बहुत ही बढ़िया और कंटेंट मज़ेदार जो आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी साबित हो सकता है वो कंटेंट आपको अपलोड कराया जाएगा। बाकी अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो manish sir पीडीएफ के नाम से सर्च करके आप टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं। बाकी इसका पीडीएफ आपको ग्रुप में मिल जाएगा। Thank you so much, bye bye, take care.